नमस्कार मैं हूँ अभशेक स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर सल्मान खान को 5 साल की सजा हो चुकी है कल उन्हें सजा सुनाई गई है लेगने भी बड़ी खबर कि सल्मान की जमानत याचिका पर जो आज सुनवाई हुई है उस पर फैसला आज नहीं बलकि कल आएगा एक राद सल्मान को और बितानी पड़ेगी इससी सल्सले में सल्मान की बहने यानिकी अर्पिता और अल्विरा जो की लगतार दुखी है कल रोती हुए विसपोट की गई थी ये दोनों पहुची है सल्मान से मिलने के लिए जिल मैं जी हाँ, सल्मान से मिलने पहुंची हैं उनकी बहने अर्पिता और अल्विरा बाताते चलें कि सल्मान के साथ हर मौके पर हर मुश्किल पर खड़ी रही हैं उनकी बहने पहले भी जब सलमान कई बार जोतपुर आये हैं पहले भी जब उनके इस मामले में कई फैसले आये तब दोनों बहने अक्सर साथ में रही लेकिन इस बार भी पर सो ही सलमान के साथ ये दोनों मुंबई से आ गई थी वहीं पर सल्मान के साथ ये भी ताज होटल में ठहरी थी रात भर सल्मान को समझाने की कोशिश कर रही थी क्योंकि सल्मान काफी परिशान थी सल्मान के साथ इन्होंने वक्त गुजारा पर कल जब कोट पहुँचे तब भी ये दोनों साथ थी और सुनवाई के दौरान भी कहा जा रहा है कि कोट रूम में मौजूद थी सलमान की बहने पर जैसे ही सलमान को सजा सुनाए गई सलमान पर फैसला आया अर्पिता और अलविरा दोनों रो पड़ी खास तोर पर अर्पिता काफी दुखी नजराई सलमान को सजा सुनाने के बाद उसके बाद सलमान से अलग कर दिया गया था अर्पिता अलविरा को सलमान को सजा सुनाने के तुरंद बाद सेंट्रल जेल ले जाया गया जूतपुर के जहां पर सलमान को कैदी नंबर 106 का बिल्ला मिला और वहाँ पहुँचते ही सलमान का बलड ट्रेशर भी बढ़ गया था पर अब अर्पिता खान और अलविरा खान सलमान से मिलने पहुँची है जी हाँ, दोनों बहने अपने भाई से मिलने पहुँची है दोनों को उम्मीद थी कि आज सलमान को बेल मिल जाएगी, जमानत मिल जाएगी पर ऐसा हुआ नहीं लंबी बहस के बाद कोट ने फैसला दिया कि जमानत याची का पर फैसला कल सुनाया जाएगा यानि की एक दिन टल गया है आज रात सलमान को फिर से जेल में ही बितानी पड़ेगी इसी सिलसले में अरपिता और अलविरा मिलने पहुँची है सलमान से इस वीडियो में फिलाल इतना ही